हेलो दोस्तों, नमस्कार आप सभी को एक बार फिर से मेरी तरफ से। मैं पिछला वीडियो लेके आई थी टॉप हंड्रेड एमसीक्यूज का, आज हम फिर से उसी में एमसीक्यूज और करेंगे। आपने उस वीडियो को बहुत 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 प्यार दिया, thank you so much guys. इस वीडियो में फिर से हम बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज करेंगे। इसमें बेसिकली जो हमारे एमसीक्यूज रहेंगे वो हिस्ट्री के ज़्यादा रहेंगे, uttarakhand हिस्ट्री के ज़्यादा रहेंगे और हम उसी के ही कंटिन्यूएशन में करेंगे। पिछली बार हमने हंड्रेड किए थे, इस वीडियो में हम फिफ्टी एमसीक्यूज देखेंगे फ्रॉम हिस्ट्री, जो कि, अ, लास्ट प्रीवियस ईयर्स में हमारे रिपीट हुए हैं। सो, हम uttarakhand हिस्ट्री के आज स्पेसिफिकली एमसीक्यूज देखेंगे। सो, चलिए शुरू करते हैं from the first MCQ of today, which is when was Kumaon Parishad establish. Kumaon Parishad, Parishad कब एस्टैब्लिश होती है? 1912, 1914, 1916 या 1918? I will give you only 2 minutes, मैं आपको सिर्फ 2 मिनट का समय दूँगी आंसर, अ, देखने के लिए, उसके बाद डायरेक्ट मैं आपको आंसर शो करूँगी। And the answer for this is 1916। Kumaon Parishad establish होती है 1916 में। When was Shakti newspaper publish? Shakti newspaper कब पब्लिश होता है? 15 सितंबर 1918, 15 अक्टूबर 1921, 22 अक्टूबर 1921 या 15 अक्टूबर 1918। को-, शक्ति न्यूज़पेपर पब्लिश होता है 15 सितंबर 1980 में, 18 में। Who was Bisni Devi? Bisni Devi कौन थी? अ पोएटेस, एक कवयित्री थी, a social worker, a writer, a freedom fighter. Bisni Devi was a freedom fighter. Next question, who was famous by the name Garh Kesari? Garh Kesari किसका उपनाम है या फिर गढ़ केसरी के नाम से कौन फेमस है? गुमानी पंत, बद्रीदत्त जोशी, अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा या इंद्रमन बदोनी? गढ़ केसरी के नाम से फेमस है Anusuiya Prasad Bahuguna ji. Next, when was Tehri princely state merged with Uttar Pradesh? Tehri princely state जो टिहरी रियासत थी उसको उत्तर प्रदेश में कब मर्ज किया गया? 1 अगस्त 1949, 15 अगस्त 1949, 26 जनवरी 1950, 1 दिसंबर 1949। टिहरी प्रिंसली स्टेट को उत्तर प्रदेश में मर्ज किया गया 1 अगस्त 1949 को। Next, next question, who died on 25 July 1944 after fasting for 84 days? 84 days के फास्ट करने के बाद, भूख हड़ताल पे बैठने के बाद किनकी मृत्यु हो जाती है 25 जुलाई 1944 को? नागेंद्र सकलानी, मौलू राम, श्रीदेव सुमन या AB Bahuguna? After fasting, uh, 84 days के फास्ट करने के बाद 25 जुलाई 1944 में श्रीदेव सुमन जी की मृत्यु हो जाती है। When was Salt incident happen? Salt की घटना कब होती है? 5 सितंबर 1942, 6 सितंबर 1942, 10 सितंबर 1942, 8 सितंबर 1942।
सल्ट की घटना होती है 5 सितंबर 1942 को। When was Shridev Suman martyred? Shridev Suman कब मृत्यु को प्राप्त होते हैं, कब शहीद होते हैं? 24 जुलाई 1943, 22 जुलाई 1944, 24 जुलाई 1944 या 25 जुलाई 1944। सिक्स्थ क्वेश्चन इसका सेम क्वेश्चन है। श्रीदेव सुमन मार्टर्ड होते हैं 25 जुलाई 1944 को। Who form the Garhdesh Seva Sangh? Garhdesh Seva Sangh का स्थापना किसने किया? बद्रीदत्त पांडे, श्रीदेव सुमन, रामपाल या गोपीचंद्र? गढ़देश सेवा सेवा संघ की स्थापना की थी श्रीदेव सुमन ने। गाइज ये सारे के सारे क्वेश्चन कभी ना कभी किसी न किसी प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आ रखे हैं, ठीक है। और ये मैं बहुत छाट के इंपॉर्टेंट हिस्ट्री की uttarakhand हिस्ट्री से क्वेश्चन लेके आई हूँ, because uttarakhand political administrative brief तो हर कोई पढ़ लेता है, जो शुरुआत में ब्रीफ होता है uttarakhand कब बना था, uttarakhand का स्टेट बर्ड क्या है, स्टेट एनिमल क्या है, स्टेट फ्लावर क्या है, ये सब पढ़ लेता है। पर उसमें जो हिस्ट्री के क्वेश्चन जो है ना, जो मतलब uttarakhand स्पेसिफिक क्वेश्चन जो डीप डीप क्वेश्चंस हैं, जो क्वेश्चन इजिली हमारी नजर में नहीं आते हैं, जो हम रिवीजन करना भूल जाते हैं, मैं स्पेसिफिकली वो क्वेश्चंस आपके लिए 50 क्वेश्चंस लेके आई हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और कभी ना कभी किसी न किसी एग्जाम में आपको इन क्वेश्चंस देखने के लिए डायरेक्टली मिल जाएँगे। सो प्लीज इन क्वेश्चंस को अच्छे से प्रिपेयर कीजिए और आप इससे ये भी पता लगा सकते हैं कि आपकी uttarakhand की तैयारी कितनी है या फिर आपको कितनी और तैयारी करने की जरूरत है। सो क्वेश्चन नंबर 10 पे आते हैं, लाखू केव। ये तो बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत फेवरेट क्वेश्चन है ये कमीशन का। लाखू केव जो कि डिस्कवर हुई थी 1968 में, ठीक है, जिसमें किसके पिक्चर्स हैं, humans and animals have been found, is situated on Dalband near Badechina. Badechina के पास लाखू केव कौन सी कौन सी जगह लोकेटेड है? चमोली, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा या पौड़ी? लाखू केव लोकेटेड है अल्मोड़ा में। Next question, in Skanda Purana the vast area from Maya region, Maya region क्या था? Haridwar, to Himalayas have been, uh, to Himalayas have, have been said to be Manaskhand, Kedarkhand, Devbhoomi या uttarakhand. हरिद्वार से लेके हिमालय तक के रीजन को आज हम क्या कहते हैं? गढ़वाल कहते हैं। Is that clear? गढ़वाल कहते हैं। और गढ़वाल को स्कंद पुराण में क्या कहते थे? गढ़वाल को स्कंद पुराण में कहा गया है केदारखंड। सो हरिद्वार से हिमालय तक के रीजन को भी केदारखंड कहा जाएगा। स्कंद पुराण में from the area Nanda Devi mountain to Kalagiri mountain is said to be Khasdesh, Manaskhand, uttarakhand या केदारखंड। नंदा देवी माउंटेन से कालागिरी तक के कालागिरी तक के एरिया को कहते हैं हम कुमाऊं, और कुमाऊं को आज क्या, कुमाऊं को स्कंद पुराण में क्या कहा गया? मानसखंड। सो इस एरिया को भी मानसखंड कहा जाएगा। आप याद रखिएगा कि केदारखंड का स्ट्रेच कितना है और मानसखंड का स्ट्रेच कितना है। केदारखंड का फ्रॉम हरिद्वार टू हिमालय, जिसे हम माया रीजन कहते थे एंशिएंट टाइम में, और कुमाऊं और मानसखंड का from Nanda Devi to Kalagiri. According to ancient times, पुराने पुराने समय में which place was the residence of Manu, Manu का निवास स्थान और कैपिटल ऑफ कुबेर, जो कुबेर की कैपिटल थी, जिन्हें गॉड ऑफ वेल्थ, जिन्हें कि किसका किसका भगवान माना गया है, वेल्थ का भगवान माना गया है। और ये जगह बद्री के आश्रम के पास लोकेटेड है। इन, इन ये जगह कौन सी है? माना है, जोशीमठ, अलकापुरी या पांडुकेश्वर? जो कि कुमाऊं, जो कि मन, हमारे जो पूर्वज है मनु, उनका रेजिडेंस भी है और कुबेर की राजधानी भी है। ये जगह है Alkapuri. It was the capital of Banasur during Ramayana period. Ramayana period के वक्त रामायण रामायण समकालीन बाणासुर की राजधानी क्या थी? देवप्रयाग, अलकापुरी, चंपावत या जोशीमठ? रामायण समकालीन बाणासुर की राजधानी थी Joshimath. Where is the Gorkha era Naithana fort located? Gorkha समय, गोरखा का, गोरखा समय का नैथाना किला, नैथाना किला कहाँ लो, लोकेटेड है? देहरादून, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ या नैनीताल? नैथाना का किला लोकेटेड है अल्मोड़ा में। ये किस, और ये किसके काल का है? गोरखा काल का है। Jakhan Devi temple of Almora confirms whose residence? Almora का जाखन देवी टेम्पल किसके रेजिडेंस को कंफर्म करता है? गंधर्व के, यक्षों के, नागों के या खस के? अल्मो, अल्मोड़ा का जाखन देवी टेम्पल कंफर्म करता है यक्षों के निवास को। Who is called as the Mohammad Tughlaq of Kumaon? Kumaon के मोहम्मद तुगलक किसे कहा जाता है? जगत चंद, देवी चंद, अजीत चंद या दीप चंद? कुमाऊं के मोहम्मद तुगलक कहा जाता है देवी चंद को। What is the state symbol of Chand king? Chand राजाओं का राज्य सिंबल क्या था? राज्य चिन्ह क्या था? डियर, बुल, काउ या एलिफेंट? हिरण, बुल, काउ या एलिफेंट? चांद किंग का स्टेट सिंबल था cow. Which of the following dynasties is considered to be the first historical dynasty of Uttarakhand? Uttarakhand की पहली ऐतिहासिक डायनेस्टी किसको कहा गया है? Chand dynasty, Pawar dynasty, Kartikeypur dynasty या निम्बर डायनेस्टी? uttarakhand की फर्स्ट हिस्टोरिकल डायनेस्टी कंसीडर किया गया है कार्तिकेयपुर डायनेस्टी को। The official language of Kartikeypur dynasty was, Kartikeypur dynasty की ऑफिशियल लैंग्वेज क्या थी, यानी कि राज्य भाषा क्या थी? कार्तिकेयपुर डायनेस्टी की राज्य भाषा थी Sanskrit. Next question, which of the following famous saints have arrived in Uttarakhand during the time of Kartikeypur rulers? Kartikeypur rulers के वक्त uttarakhand में कौन फेमस सेंट यानी कि साधु आए थे? शंकराचार्य, राम, रामानंदाचार्य, वल्लभाचार्य या रामानुजाचार्य? कार्तिकेयपुर रूलर्स के वक्त शंकराचार्य uttarakhand आए थे। System of appointment of village head started in village by, ग्रामों में ग्राम किसकी, ग्राम, जो ग्राम के सरपंच होते हैं या फिर ग्राम के जो हेड होते हैं उनकी अपॉइंटमेंट किसके समय से स्टार्ट हुई? विलेज हेड की अपॉइंटमेंट किसके समय से स्टार्ट हुई गाँव में? कत्यूरीज के समय, चंद, चंद्रों के समय, पवार के समय या निम्बर्स के समय?
तो ये स्टार्ट होती है चांद डायनेस्टी के समय। चांद रूलर्स ने विलेज हेड की अपॉइंटमेंट को स्टार्ट किया था। The first political power to rule Uttarakhand was Kunind. Kunind को पहला पॉलिटिकल पावर कहते हैं uttarakhand जिसने रूल किया and they were contemporary to, और ये किसके समकालीन थे? गुप्ताज, मौर्याज, कुशानाज या शाकाज? कुनिंद्स वर समकालीन, Kuninds were contemporary to Mauryas. Who did penance in Tapovan? Tapovan में पिनेस यानी कि तपस्या किसने करी? तपोवन में तपस्या किसने करी? राम जी ने, लक्ष्मण जी ने, भरत जी ने या कप-, कपिल मुनि ने? तपोवन में तपस्या करी थी लक्ष्मण जी ने, राम जी के भाई। When did Adi Shankaracharya sacrifice his life in Kedarnath pilgrimage? Kedarnath में आदि शंकराचार्य ने अपने प्राणों का त्याग कब किया था? सेवेंटी, सेवन ट्वेंटी ईस्वी में, सेवन एट्टी ईस्वी में, एट हंड्रेड ईस्वी में, एट ट्वेंटी ईस्वी में। आदि शंकराचार्य ने अपनी लाइफ सेक्रीफाइस करी थी एट ट्वेंटी ईस्वी में। Option number D is the correct option. We are in the half of the video. Now move towards the last half. Who was the powerful king of Kunind? Kunind के पावर, कुनिंद डायनेस्टी का सबसे पावरफुल किंग कौन था? अमोघभूति, कनकपाल, फतेह शाह या Upendra Shah? Guys, Kanakpal is the ruler of Pawars, Fateh Shah and Upendra Shah is the ruler of, uh, Pawars, uh, dynasty only. So who was the powerful of Kunind? Amogh Bhuti. Amogh Bhuti is the powerful ruler of, powerful king of the Kuninds. When did Gorkhas captured Garhwal completely? Gorkhas ने गढ़वाल को संपूर्णता पूर्वक कब अपने कब्जे में लिया था? 1803, 1804, 1805, 1806, 1803, 1804, 1805, 1806। गाइस मैंने टाइप इंग्लिश में किया है पर मैं बोल दोनों लैंग्वेज में रही हूँ, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। आई होप आपको कोई भी इसमें कंफ्यूजन या परेशानी नहीं हो रही है हिंदी वालों को भी सुनने में, क्योंकि मैं बोल दोनों लैंग्वेज में रही हूँ। पहले मैं इंग्लिश में बताती हूँ, फिर मैं हिंदी में बताती हूँ, लिख मैंने इंग्लिश में रखा है। When did Gorkhas captured Garhwal completely? गोरखाओं ने गढ़वाल पर अपना पूर्ण अधिकार कब किया था? 1803, 1804, 1805, 1806। इसका सही आंसर है 1804, option number B. When did Timur Lang attack Haridwar? Timur Lang ने हरिद्वार पर आक्रमण किस वर्ष किया था? तेरह सौ छियानवे, तेरह सौ सतानवे, तेरह सौ अट्ठानवे, तेरह सौ निन्यानवे। 1396, 1397, 1398 या 1399। तैमूर लंग ने हरिद्वार पर आक्रमण किया था 1398 में, option number C. Whose rule was called the golden period of Kumaon? Kumaon, uh, Kuma, किसके रूल को कुमाऊं का स्वर्ण काल कहा जाता है? जगतचंद, कल्याणचंद, सोमचंद या ज्ञानचंद? किसके रूल को कुमाऊं का स्वर्ण काल कहा जाता है? And the option and correct option is Jagatchand के रूल को। Who build the fort of Khagmara? Khagmara के किले का निर्माण किसने करवाया था? कल्याणचंद, भीष्मचंद, सोमचंद या ज्ञानचंद? खगमारा का किला किसने बनवाया था? And it was built by Bhishmchand.
Next question, who shifted the capital from Srinagar to Tehri? Srinagar से टिहरी अपनी कैपिटल किसने शिफ्ट करी थी? प्रद्युमन शाह, पृथ्वीपति शाह, सुदर्शन शाह या मानवेंद्र शाह? श्रीनगर से अपनी कैपिटल शिफ्ट करी थी टिहरी सुदर्शन शाह ने। English education started in Tehri during whose reign? Tehri में इंग्लिश एजुकेशन यानी कि अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने किसके राज्य में हुई? सुदर्शन शाह, भवानी शाह, प्रताप शाह या नरेंद्र शाह? टिहरी राज्य में इंग्लिश शिक्षा की शुरुआत होती है प्रताप शाह के समय में। The rule of Gorkhas on Kumaon and Garhwal was very unjust and tyrannical. This tyrannical rule is called in the local language. गोरखाओं का रूल जो था, गोरखाओं का जो समय था, गोरखाओं का जो राज्य था कुमाऊं और गढ़वाल पे, वो बहुत निर्दयी और बहुत क्रूरतापूर्वक था। इस क्रूरतापूर्वक काल को लोकल लैंग्वेज में क्या कहा गया? बोरखाली, गोरख्याली, मोरखाली या जोरखाली? गोरखाओं के क्रूरतापूर्वक रूल को, क्रूरतापूर्वक राज्य को लोकल लैंग्वेज में कहा गया Gorkhali. Option number B. Land assessment system started in Kumaon region by, जो लैंड असेसमेंट यानी कि जो जमीन नापने की या फिर जमीन मापने की जो प्रक्रिया थी वो किसके समय से शुरू हुई थी? पवार राजाओं के, चंद राजाओं के, गोरखास के या ब्रिटिशर्स के? जमीन का लेखा जोखा रखने की या फिर जमीन को नापा तोली करने की प्रक्रिया शुरू हुई थी चांद रूलर्स के समय, चांद किंग राजो, राजाओं के समय। In whose interest was the Kota Kharra movement? Kota Kharra movement किसके हित में था? विमेन, अनटचेबल्स, लैंडलेस पीपल्स और जमींदार्स। और तो महिलाओं के, छुआछूत के, भूमिहीनों के या फिर जमींदारों के। कोटा खर्रा मूवमेंट इसमें से लैंडलेस पीपल यानी कि भूमिहीनों के हित में था। Next question, when was the debating club established in Almora for political awareness? Almora में राजनीतिक, राजनीतिक जागरूकता के लिए डिबेटिंग क्लब की स्थापना कब होती है? 1865, 1867, 1868 या 1870? अल्मोड़ा में राजनीतिक जागरूकता के लिए डिबेटिंग क्लब की स्थापना होती है 1870 में। When was Gandhi Ashram established in Chanoda, which is in Someshwar Almora, with the efforts of Shantilal Trivedi? Shantilal Trivedi के प्रयासों से गांधी आश्रम की स्थापना चनौदा में कब होती है? और चनौदा कहाँ पे है? सोमेश्वर में है, अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में। 1937, 1938, 1939 या 1940? बेसिकली आपसे पूछ रहा है कि शांतिलाल जी ने गांधी आश्रम की स्थापना चनौदा में कब की थी? And correct answer is 1937 में गांधी आश्रम की स्थापना की थी शांतिलाल त्रिवेदी ने चनौदा में।
When did Peshawar incident take place in which Havaldar Veer Singh Chand, Veer Chandra Singh Garhwali refused to open fire on unarmed Afghan freedom fighters? Peshawar incident कब होता है जिसमें हवलदार वीर चंद्र सिंह गढ़वाली ने गोली चलाने से मना कर दिया था किसके ऊपर? निहत्थे अफगान, निहत्थे अफगानी स्वतंत्रता सेनानियों के ऊपर वीर चंद्र सिंह गढ़वाली ने गोली चलाने से इनकार कर दिया था। और इस इंसिडेंट को हम कहते हैं पेशावर इंसिडेंट या पेशावर कांड। और ये पेशावर कांड का आपसे समय पूछा है या फिर आपसे उसका साल पूछा है, 1929, 1930, 1931 या 1932, 1929, 1930, 1931 या 1932। Your correct option is 1930, option number B. Influenced by the Peshawar incident, who has announced to celebrate Garhwal Day in the entire country? Peshawar incident से इन्फ्लुएंस होके किसने कहा था कि हम पूरे पूरे देश में गढ़वाल दिवस मनाएँगे? किसने कहा था हम गढ़वाल दिवस मनाएँगे? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू या वल्लभ भाई पटेल? पेशावर इंसिडेंट से इन्फ्लुएंस होकर मोतीलाल नेहरू जी ने कहा था कि हम पूरे देश में गढ़वाल दिवस मनाएँगे। Last 10 questions guys. Which two leaders of Garhwal participated in Amritsar Congress 1919? किन दो गढ़वाल के लीडर्स ने, नेताओं ने अमृतसर का जो कांग्रेस का जो अमृतसर सेशन है 1919 का, उसमें भाग लिया था? अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा एंड मुकुंदीलाल, मुकुंदीलाल या हरगोविंद पंत, बद्रीदत्त पांडे और चिरंजी लाल, गोविंद वल्लभ पंत या विक्टर मोहन जोशी। इनमें से किन दो व्यक्तियों ने अमृतसर कांग्रेस 1919 में पार्टिसिपेट किया था, भाग लिया था? And option number A is the correct answer, Anusuiya Prasad Bahuguna and Mukundi Lal. Next, who were the three satyagrahis among 78 in Gandhi ji salt movement in 1930? Gandhi ji के 1930 के नमक सत्याग्रह में टोटल 78 सत्याग्रही थे, उनमें से तीन सत्याग्रही जो थे वो uttarakhand से थे, तो उनका नाम पूछा गया है आपसे। ज्योतिराम, इनमें से वो कौन थे? ज्योतिराम कांडपाल, भैरव दत्त जोशी, गोरख वीर खड़क बहादुर या सारे के सारे, ऑल ऑफ दीज। जो 78 सत्याग्रही थे गांधी जी के नमक सत्याग्रह में, उनमें से तीन जो थे uttarakhand से थे और ये बाकी, ये तीनों के नाम यहाँ पे आपके लिखे हुए हैं। सो आंसर इसका option number D is the correct option, all of these. और ये तीन नाम आप याद कर लीजिए, ज्योतिराम कांडपाल, भैरव दत्त जोशी, गोरखवीर खड़क बहादुर। Influenced by Tilak and Annie Besant's Home Rule League, Tilak और एनी बेसेंट की होम रूल लीग से इन्फ्लुएंस होकर who started the Home Rule League movement in Uttarakhand? किसने uttarakhand में होम रूल लीग मूवमेंट की स्टार्टिंग करी? विक्टर मोहन जोशी, बद्रीदत्त पांडे, चिरंजी लाल या all of these?
एनी बेसेंट और तिलक की होम रूल लीग से प्रभावित होकर किसने uttarakhand में होम रूल लीग की स्टार्टिंग करी? इन तीनों ने, विक्टर मोहन जोशी, बद्रीदत्त पांडे और चिरंजी लाल, तीनों ही इन्वॉल्व थे uttarakhand में चलाई जाने वाली होम रूल लीग में। Who establish the Lakshmi Ashram in Kausani? Kausani में लक्ष्मी, लक्ष्मी आश्रम की स्थापना किसने करी? सरला बहन, विद्या देवी, कुंती देवी या भागीरथी? लक्ष्मी आश्रम की स्थापना कौसानी में करी सरला बहन ने और इनका रियल नेम था, इनका रियल नेम क्या था? Catherine Hileman. Option number A. Which female agitator was ordered to be captured dead or alive in 1932? किस स्वतंत्रता, किस, अ, महिला स्वतंत्रता सेनानी को जिंदा या मुर्दा पकड़ने के ऑर्डर पास कर दिए गए 1932 में? किस महिला आंदोलनकारी को जिंदा या मुर्दा, मुर्दा पकड़ने के ऑर्डर जारी करे गए 1932 में? ऑप्शन विष्णु देवी साहा, कुंती वर्मा, जीवंती या मंगला। कुंती वर्मा को जिंदा या मुर्दा पकड़ने के ऑर्डर जारी किए गए 1932 में। Which of the following sisters belong to Lakshmi Ashram? Lakshmi Ashram, uh, Lakshmi Ashram जो कि सर्वोदय, सर्वोदय का पाठ पढ़ाता था, इनसे कौन दो बहनें जुड़ी थीं? कुंती कमला, कमला विद्या, वसंती सरस्वती या कमला बसंती? किन दो, कौन दो बहनें लक्ष्मी आश्रम से जुड़ी थीं? Option number D is the correct option, Kamla and Basanti. After the revolution of 1857, who among the following had formed a secret organization called Krantiveer in the Kali Kumaon against the Britishers? किसने अठारह सत्तावन की, अठारह सत्तावन की क्रांति के बाद कुमाऊं में एक सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन यानी कि एक गुप्त ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना करी काली कुमाऊं रीजन में, और ये कौन है, आपसे उनका नाम पूछा गया है। किसने क्रांतिवीर नामक गुप्त ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना करी काली कुमाऊं रीजन में ब्रिटिशर्स के खिलाफ? ज्वालादत्त जोशी, हेमचंद, कालू मेहरा या बद्रीदत्त पांडे? ये थे कालू मेहरा जिसने क्रांतिवीर नामक गुप्त ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना करी थी। कहाँ पे? कालू कुमाऊं रीजन में, और किसके खिलाफ? ब्रिटिशर्स के खिलाफ। Option number C. Where did Khatima firing happen? Khatima firing कब होती है? When did Khatima, Khatima firing happen? 1 September 1994, 2 September 1994, 3 September 1994 या 4 सितंबर 1994? गाइस मंथ और ईयर दोनों सेम है, इसका मतलब कमीशन वांट्स, कमीशन चाहता है कि आप डेट याद करें, डेट पे भी आप फोकस रखें। So option number A is the correct option. 1 September 1994 को खटीमा फायरिंग होती है, खटीमा कांड होता है। When did Muzaffarnagar और जिसे हम रामपुर तिराहा कांड भी कहते हैं कब हुआ था? 2 अक्टूबर 1994, 2 अक्टूबर 1993, 2 अक्टूबर 2 सितंबर 1994 या 2 अक्टूबर 1995। Date and months are same, you have to remember the year. इसमें ईयर बदल दिए गए हैं।
You should know the correct option. आपको करेक्ट बिल्कुल डेट याद होनी चाहिए। 2 अक्टूबर 1994 गांधी जयंती वाले दिन उन्नीस सौ चौरानवे में मुजफ्फरनगर हत्याकांड होता है, मुजफ्फरनगर गोलीकांड होता है, जिसे हम रामपुर तिराहा कांड भी कहते हैं। Which of the following is not an ancient species of Uttarakhand? Uttarakhand की एंशिएंट स्पीसीज यानी कि, अ, एंशिएंट, अ, पुरानी स्पीशीज कौन नहीं है इसमें से? पुरानी प्रजाति, यक्ष, नाग, खासी, किन्नर। गाइस अगर आप, आपको इंडिया का थोड़ा नॉलेज है ना, तो इंडिया के जो, इंडिया में जो ये जगह है मेघालय है, इसमें तीन ट्राइब्स रहती हैं। कौन कौन सी? गैरो, खासी एंड जैंतिया। सो खासी ट्राइब जो है it belongs to Meghalaya, not Uttarakhand. Okay, Garo, Khasi, Jaintia नाम की तीन ट्राइब रहती है मेघालय वाले रीजन में, मेघालय वाले एरिया में। So Khasi is not related to Uttarakhand. When did battle of Khurbura take place? Khurbura के, खुरबुरा का युद्ध कब होता है? 1800, 1804, 1710 या 1805? खुरबुरा का युद्ध होता है 1804 में, option number B. So guys, this, these are all 50 questions from my side. I hope you will you will like it और आपको ये क्वेश्चंस पसंद आए होंगे, आपको बहुत ज्यादा इसमें सीखने मिला होगा, आपको अपनी प्रिपरेशन का भी पता चला होगा, आपने कितनी प्रिपरेशन आपने कर लिया, कितनी आपको करने की जरूरत है। ऐसे ही बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रिलेटेड वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहूंगी। और गाइज अभी uttarakhand R O A R O का एग्जाम आने वाला है 17 दिसंबर को, सो उससे, उसके लिए मैं कल एक न-, बहुत इंपॉर्टेंट बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियोस ला रही हूँ। अभी तक जितने भी तीन एग्जाम्स हुए हैं 2007, 2012 एंड 2016 में uttarakhand PCS R O A R O के, उसमें uttarakhand स्पेसिफिक जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जितना भी uttarakhand जीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो सारे कंपाइल करके मैं एक वीडियो में आपके लिए लेके आऊंगी। मोस्ट प्रोबेबली वो वीडियो मैं कल आपके लिए ला दूंगी, ताकि आपको एग्जाम से पहले एक पता चल जाए कि किस तरीके से uttarakhand जीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आप उसको याद कर पाए, आप उसको समझ पाए पैटर्न uttarakhand जीके पूछे जाने का। So guys, thank you for being here. This is all from my side. If you like this session, then please, please, please do like, share and subscribe. Please guys, subscribe, subscribe, subscribe to my channel and please share कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि आपके दोस्तों को भी इससे हेल्प मिले और सबको पता चले that we are doing very good thing, like we are preparing for, uh, for the questions and we are, uh, solving more than 150 question. हम अभी तक 150 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं और कल भी मैं बहुत सारे क्वेश्चंस आपके लिए लेके आऊंगी। कल का सेशन तो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, जिनका एग्जाम अभी आर ओ आर ओ का है उसमें वो बहुत हेल्पफुल होगा उन लोगों के लिए। So this is all from my side from this video. Thank you guys, bye bye, see you in the next video.